किंग कोहली के नाम पर फिर भड़क गए गौतम गंभीर। अश्लील इशारे करते फोटो हुई वायरल, फैंस ने जमकर की खिंचाई। मीडिया में जब उठा मामला, गंभीर ने पलट दिया पूरा मामला। कहा, कुछ लोग देश विरोधी नारे लगा रहे थे, इसलिए करना पड़ा ऐसा काम। नेपाल को रौंदकर टॉप फोर में पहुंची टीम इंडिया। अब 10 को होगा भारत-पाकिस्तान का दूसरा महामुकाबला। भाजपा सांसद और पूर्व भारतीय ओपनर गौतम गंभीर एक वायरल वीडियो के चलते विवादों में फंस चुके हैं। मामला बढ़ता देख गंभीर ने सफाई भी दी, ट्वीट भी किया। अगर गौतम गंभीर किसी भीड़ वाली जगह पर हो और वहां कोहली कोहली की हूटिंग ना हो, अब मानो ये ट्रेंड सा बन चुका है। श्रीलंका में जारी एशिया कप 2023 में भारत नेपाल के बीच 4 सितंबर को एक मुकाबला खेला गया। Gautam Gambhir official broadcaster Star Sports की तरफ से कमेंट्री कर रहे थे। बारिश के ब्रेक के दौरान जब वो स्टेडियम में कहीं जा रहे थे तो पीछे से हूटिंग के जवाब में मिडिल फिंगर दिखा दी। उनका यह आपत्तिजनक इशारा कैमरे में कैद हो गया। सोशल मीडिया पर लोग गौतम गंभीर को ट्रोल करने लगे। क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद बीजेपी के टिकट पर लोकसभा पहुंचे सांसद के आचरण पर भी सवाल उठने लगे। ऐसे में अब गौतम गंभीर ने पूरे मामले पर सफाई पेश की। श्रीलंका में एशिया कप कवर करने गए भारतीय पत्रकारों से बातचीत करते हुए गौतम गंभीर ने कहा कि सोशल मीडिया पर जो कुछ दिखता है वो पूरा सच नहीं है। गंभीर ने भीड़ की ओर धोनी धोनी या कोहली कोहली हुटिंग के बजाय देश विरोधी नारे की बात कही। बाएं हाथ के पूर्व बल्लेबाज की माने तो भीड़ में मौजूद कुछ पाकिस्तानी फैंस भारत और कश्मीर के बारे में अनाप शनाप बातें बोल रहे थे, एंटी इंडिया के नारे लगा रहे थे। ऐसे में वो अपना आपा खो बैठे और गुस्से में ऐसा रिएक्शन दिया। वैसे ये कोई पहला मौका नहीं है जब गौतम गंभीर फैंस से इस तरह भिड़े हों। पूरे विवाद की शुरुआत आईपीएल 2023 के दौरान शुरू हुई थी, जब गौतम गंभीर ने बैंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में फैंस को मुंह बंद करने का इशारा किया था। इसके बाद विराट कोहली ने लखनऊ सुपर जायंट्स के इकाना स्टेडियम में इसका जवाब दिया, जो टीम के मेंटोर गौतम गंभीर को अखर गई। वहां दोनों दिग्गज बीच मैदान पर आमने सामने आ गए, जिसके बाद टीममेट्स और सपोर्ट स्टाफ ने बीच बचाव किया। एशिया कप 2023 का पांचवां मुकाबला भारत और नेपाल के बीच 4 सितंबर को पल्लेकले में खेला गया। भारतीय कप्तान ने टॉस जीतकर नेपाल को पहले बैटिंग करने के लिए आमंत्रित किया। नेपाल की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 230 रनों पर ढेर हो गई। वहीं इस लक्ष्य का पीछा करते हुए भारतीय टीम ने दो दशमलव एक ओवर में सत्रह रन बनाए, जिसके बाद बारिश की वजह से मैच रोक दिया गया। दोनों अंपायर ने मैदान पर निरीक्षण करते हुए दस बजकर पंद्रह मिनट पर हरी झंडी दिखाई। बारिश की वजह से मैच में हुई देरी के कारण मैच को तेईस ओवर का कर दिया गया। भारत को जीत के लिए एक सौ पैंतालीस रनों का लक्ष्य मिला, जिसे भारत ने दस विकेट से बड़ी आसानी से हासिल कर लिया। नेपाल और भारत के बीच खेले गए मुकाबले में बारिश के कारण हुई देरी की वजह से भारत को डकवर्थ लुईस नियम के आधार पर जीत के लिए एक सौ छियालीस रन का लक्ष्य मिला था। पारी की शुरुआत करने आए रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने भारत को अच्छी शुरुआत दिलाई। दोनों खिलाड़ियों के बीच में पहले विकेट के लिए एक सौ पैंतालीस रनों की पार्टनरशिप हुई। रोहित ने नाबाद चौहत्तर रन बनाए, जबकि गिल ने नाबाद सड़सठ रनों की पारी खेली, जिसकी वजह से भारत ने नेपाल को दस विकेट से धूल चटा दी। इसी के साथ भारत एक ग्रुप से टॉप फोर के लिए क्वालिफाई करने वाली दूसरी टीम बन गया। बता दें कि इस जीत के बाद अब 10 सितंबर को भारत-पाकिस्तान के बीच एक बार फिर से महामुकाबला होगा। पहले मुकाबला बारिश की भेंट चढ़ चुका था, लेकिन इस बार पूरा मुकाबला होने की संभावना है। इसकी वजह से इस बार इस मैच की जगह और तारीख दोनों ही बदल दी गई है।